घर में नकारात्मक उर्जा से बहुत ज़्यादा परिशान है, पती का सोभाव बहुत अजीब है, तो आज आपको बताने जा रही हूँ बैंगन का एक अद्बुत उपाए मैं हूँ डॉक्टर उमाशरी, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ और बैंगन के इस उपाई से आपको फाइदा मिले, ये परमात्मस से मैं प्रात्ना करती हूँ मित्रो नदी शनी दोश है, आपकी गुंटली में नाटी चल रही है ये बहुत बहुत नगिटिव थिंकिंग है पती की ये पत्नी की भी, ये पती भी कर सकते है मतला किसी की भी negative thinking है हर बात का उल्टा meaning निकालते हैं जो कहते हैं उसका बिल्कुल उल्टा सोचते हैं शक वहम करते हैं तो आप बैंगन की सबजी बना कर और गरीबों में विद्रित करिए शनिवार के दिन और जॉगी रोटी तो आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा इससे शनी रहों की शानती होती है इसके अलावा आप बैंगन के चार टुकड़े करें बैंगन के चार टुकड़े करके बैंगन को आप अपने हाथ में पकड़ें थोड़ी दिर इसके बाद आप उस बैंगन को थोड़े सा रगड़ें. रगड़ने से उसके अंदर से एक बैंगन का जूस तो नहीं निकलता है, लिकिन बैंगन के अंदर से एक गिलापन हो जाता है उसमें, इसको लेकर आपको एक मिट्टी का पुतला बनाने है, और उस पुतले पर बैंगन का जो अंदर का जूस है या जो भी है उसे लगा देना है अगर आपको ऐसे समझ भी नहीं आता तो फिर आप बैंगन एक मिक्सी में पीस भी सकते हो लेकिन वो बैंगन के जो चार टुकड़े आप करेंगे उसके अंदर फिर आपको उसको लगाना पड़ेगा पेस्ट को तो आप ऐसी रखड़ी है थोड़ा सा बैंगन को तो हमें बहुत ज्यादा नहीं चाहिए थोड़ा सा ही उसमें गीला पना जाए और एक मिट्टी का पुतला बना के उस पर लगा देना है वो पुतला एक प्रकार का श्राप है जो ग्रहन बनके आपके जीवन पर लगा हुआ है आपके घर की खुशियों को चीन रहा है आप लोग बिल्कुल इंजॉई नहीं कर पा रहें लाइफ को पता नहीं बिना बात की क्या दिक्कत आपकी लाइफ में आती रहती है यह सब दूर होने लगेगी उस पुतले को आपको बोचीज लगा कर और फिर पुतले के कान में आपको सारी बाते बोल देनी है कि वो आपके घर की सारी अलाबला अपने साथ ही लेकर चला जाए और फिर उस श्राप रूपी पुतले को आपको चौराहे पर रखकर आ जाना है और ये बात किसी को बतानी नहीं, घर आकर हाथ मों धोलेना है और अपनी जो चपल है, जिसको पैन कर गए थे, उसको फैंक कर नई चपल लेकर आ जानी है चाहें तो नई चपल पहले से लाके रख लें और वो पुरानी चपल आप फैंक दे ये शनी वार को करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा कारगर उपाए है तो ये और ये किसी भी संबंद के लिए, कोई भी संबंद है, वो खराब हो रहा है घर में, नेगेटिव एनर्जिस बहुत जादा है मतलब इसके सो फाइदे हैं, सो फाइदे हैं इसके समझ दीजे कम से कम तो शनीवार के दिन बैंगन का ये उपाए बहुत ही कारगर है इसके अलावा आपके अगर घर में बारबर नजर लगती है तो काले कपड़े में एक बैंगन बांद कर सिर्फ शनीवार शनीवार अपने घर के मुख्या दवार पर लटका दीजे में डोर जो सड़क से जुड़ा होता है ना सिर्फ शनीवार शनीवार और उसके बाद उसको संडे को चोराई पर फैंग दीजे ऐसा करने से भी आपकी प्रॉब्लम दूर होने लगेगी आप बैंगन का भुरता बना कर भी दान कर सकते हैं अगर आपकी कुनले में मंगल शनी आपको परिशान कर रहे हैं तो बहुत ही चमतकारी को पाए है ये बैंगन के भूरते का भी दान या बैंगन का दान ये बहुत ही फाइदे मन दे और बैंगन को आप अपने सिरहाने भी रखके सो सकते हैं रात को और फिर उसको आप चौराई पर फैंग दे ऐसा आप साथ शनी बार करें तो भी आपको फाइदा मिलेगा शनी आपको बहुत ज़्यादा खराब है बहुत परिशान कर रहा है तो जहां भी बैठें वहाँ पर अपने पास में एक बैंगन रखें और उसके बाद में आप उस बैंगन को फैंग दे उठाकर ऐसा करने से आपकी जो भी नगेटिव उर्जा आपके उपर शनी की वज़े से पढ़ रही थी वो आपके उपर ना पढ़के वो बैंगन अपने में ले लेगा आपकी फैटा बैंगन अपने में ले लेगा तो आज की वीडियो को कैसी लगी ज़रूर बताना